हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? कल के Video का ही कंटिन्यूटी है ये, जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आपका Qiwa में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है और आप एम्प्लॉयमेंट ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको आपके करंट कंपनी का अप्रूवल नहीं चाहिएगा। तो अगर आपने ये सारे प्रोसेस कंप्लीट कर लीजिए, मान लीजिए आपने आपका Qiwa में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है और आपने रिक्वेस्ट मंगवाया किसी कंपनी से, 90 डेज़ के नोटिस पे गया, 90 डेज़ बाद आपका ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो गया। ओके, ये सिनेरियो है। इसके बाद क्या कंपनी आपके ऊपर में केस कर सकता है या नहीं कर सकता है? ऐसे कौन-कौन सिनेरियो है जिसपे आपके, जिसके ऊपर आपके, आप, आपके ऊपर आपका कंपनी केस कर सकता है, और कैसे आप उन सारे जो, आ, आ, जो आने वाले परेशानी है इस तरह के कोर्ट के केस के, उससे बच पाएँ, वही डिस्कस करूंगा इस Video में। देखिए, जब हम कोई भी कंपनी ज्वाइन करते हैं तो फर्स्ट पार्टी होता है एम्प्लॉयर, जो कंपनी होता है, सेकंड पार्टी होता है एम्प्लॉय वर्कर। दोनों के बीच में एक एग्रीमेंट बनता है जिसको हम बोलते हैं एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस लिखे रहते हैं कि आपने कब ज्वाइन करा, कितने दिन तक आपका, आ, उनके साथ रिलेशनशिप है, कितना आपका सैलरी है, क्या आपका ऑब्लिगेशन है, क्या उनका ऑब्लिगेशन है। अगर दोनों पार्टी में से कोई भी अगर कॉन्ट्रैक्ट को टर्मिनेट करना चाहे तो किस किस कंडीशन में टर्मिनेट कर सकता है, अगर टर्मिनेट, अ, कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेशनशिप से पहले करे तो किसको कितना कंपनसेशन कैसे देना पड़ेगा, ये सारी बातें लिखा होता है इन शॉर्ट। अगर आप में से कोई भी पार्टी, मान लीजिए वर्कर या कंपनी, दोनों में से कोई भी अगर कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशंस को फुलफिल नहीं करता है तो जिसने फुलफिल नहीं करा वो गलती वाला पार्टी होता है। ओके, वो बदमाश होता है मान लीजिए। तो अगर आपने अपना एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट अगर ट्रांसफ़र लिया है, अगर स्पॉन्सरशिप ट्रांसफ़र लिया है, अगर आपका Qiwa में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है और आपने ट्रांसफ़र ले लिया है, कंप्लीट कर लिया है, तो उस केस में ये माना जाएगा कि आपने कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच करा है, कॉन्ट्रैक्चुअल ड्यूरेशन को कंप्लीट नहीं करा है, इसके बाद आपने ट्रांसफ़र लिया है। ओके, मान लीजिए आपका कॉन्ट्रैक्चुअल ड्यूरेशन अगर कंप्लीट हो भी रहा था लेकिन आपने उनको नोटिफाई नहीं करा, तभी भी वो एक वायलेशन है। आपको जब भी आप कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करते हैं, कंपनी छोड़ते हैं, अपना जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको ख़त्म करते हैं, तो आपको कंपनी को नोटिफाई करना पड़ता है। दो सिनारियो इसमें बात करूंगा। पहला ये कि जब, आ, आपका कॉन्ट्रैक्ट Qiwa में नहीं है और आपने ट्रांसफ़र ले लिया है, उस केस में क्या करेंगे आप। दूसरा, अगर आपका इकामा रिन्यू नहीं कर रहा था कंपनी और उस केस में आपने ट्रांसफ़र ले लिया है, तब आप क्या करेंगे। ओके, पहली बात ये कि अगर मान लीजिए आपका क्यूआ में कॉन्ट्रैक्ट है, क्यूआ में कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, आपने किसी भी कंपनी से ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट मंगवाया, आपने एक्सेप्ट करा, 90 डेज़ के नोटिस पीरियड में गया, ट्रांसफ़र कंप्लीट हो गया। उस केस में आपको जब ट्रांसफ़र हो जाता है तो आपको अपने कंपनी को नोटिफाई करना ज़रूरी है लीगली कि भाई मैंने अप, मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट आपके साथ टर्मिनेट कर रहा हूँ। कोई कारण है आपका तो वो लिखिए, ओके। अगर मान लीजिए आपको आपका कंपनी अगर सैलरी नहीं दे रहा था टाइम पे, तीन महीने तक का अगर सैलरी नहीं दिया, या फिर ऐसा कोई काम आर्टिकल 81 में जो लिखा हुआ है वो करवा रहा था, सेफ्टी सिचुएशन में नहीं करवा रहा था, या फिर जो भी आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है अगर वो नहीं करवा रहा था, ऐसे बहुत सारे चीज़ हैं जिसको वैलिड रीज़न बोला जाता है आर्टिकल 81 में, अगर वो करवा रहा था तो वो रीज़न लिख के आप उनको नोटिफाई कीजिए कि मैं अपना एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर रहा हूँ। वो रीज़न आप अगर लिखेंगे तो आपका आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं रहेगा। आप अपना कॉन्ट्रैक्ट को बिना किसी कंपनसेशन का, बिना किसी नोटिस पीरियड का आप टर्मिनेट कर सकते हैं, ओके। मान लीजिए आपका कोई वैलिड रीज़न नहीं था, बस यही था कि आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिला, आपने रिक्वेस्ट मंगाया और ट्रांसफ़र ले लिया, उस केस में आपको टर्मिनेशन क्लोज में जो भी कंपनसेशन लिखा हुआ है वो आपको आपके कंपनी को देना पड़ेगा या फिर उनसे डिस्कस करना पड़ेगा। अगर आपने नहीं दिया और ट्रांसफ़र ले लिया, आप ये मत सोचिए कि आपको आ, वो कंपनी वाला कुछ नहीं कर सकता है। कंपनी वाले चाहे तो कोर्ट में केस कर सकता है आपके अगेंस्ट में, और आपका जितना भी कंपनसेशन बनता है वो आपको देना पड़ेगा, ओके। तो इसीलिए ईमानदारी से उनसे डिस्कस कर लीजिए एक बार ट्रांसफ़र होने के बाद कि भाई कितना कंपनसेशन बनता है, कितना लेना है, कितना देना है, उसको सेटल करके आगे बढ़िए, ओके। ये तो था उन लोगों के लिए जिनका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट क्यूआ में नहीं है और वो ट्रांसफ़र कर रहे हैं। जिनका अगर इकामा एक्सपायर है और वो ट्रांसफ़र ले रहे हैं बिना कंपनी के अप्रूवल का, उस केस में आपको कोई कंपनसेशन नहीं देना है कंपनी को, क्योंकि वो as per article 81, as per article article 81 आप कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करते हैं। आर्टिकल 81 में ये लिखा होता है कि जब कोई फर्स्ट पार्टी अपना ऑब्लिगेशन फुलफिल नहीं करता है तो सेकंड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट को कभी भी बिना नोटिस पीरियड के टर्मिनेट कर सकता है, और फर्स्ट पार्टी जो कंपनी है उनको फुल सर्विस बेनिफिट्स वगैरह जितने भी इंटाइटलमेंट्स है वो देंगे। तो जब भी आप कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करें तो उनको नोटिफाई कीजिए इस तरह से। जब आप उनको नोटिफाई करेंगे तो जो लेटर आप लिखेंगे उसमें आर्टिकल लिखिए, मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर रहा हूँ एज़ पर आर्टिकल 81, मैं अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर रहा हूँ एज़ पर आर्टिकल 74, या फिर जब आप एज पर आर्टिकल 81 टर्मिनेट करेंगे तो उसमें नीचे एक लाइन और भी लिखिएगा कि भाई मुझे अपना एंड ऑफ सर्विस बेनिफिट्स और जो भी मेरे फुल एंड फाइनल सेटलमेंट्स हैं, इंटाइटलमेंट्स हैं, वो सारे आप मुझे एज़ पर आर्टिकल 88 दे दीजिए।
तो इस तरह से अच्छे से क्लोज करना चाहिए कोई भी कॉन्ट्रैक्ट को, रिलेशनशिप को, ताकि जब कभी भी लीगल डिस्प्यूट्स हों या फिर लीगल सब्जेक्ट हो तो उसमें आप स्ट्रोंग रहें, आप गलती ना हो। दूसरा देश है, वहाँ पे एक तो भाषा समझ में नहीं आता है और इस तरह के चक्कर के इन्फॉर्मेशन नहीं है, सही रूट मैप नहीं है, गाइडलाइंस नहीं है, इंस्ट्रक्शंस नहीं है, कैसे करना है नहीं करना है, तो फिर बाद में एक मेंटल हेरेसमेंट ही होता है। और जितना आप शुरुआत में दे के निपटा लोगे उससे ज़्यादा देना पड़ता है, और जो मेंटल हेरेसमेंट होता है उसका तो अलग ही बात है। तो दो सिनारियो मैंने समझाया आपको। देखिए लीगल तरह के बातें हैं, आपको अच्छे से समझना चाहिए। जो मैंने बताया फिर से सुनिए अगर समझ में नहीं आया तो, दोबारा सुनिए अगर समझ में नहीं आया तो। इसके बाद अगर आपको कोई सवाल होता है तो मुझे पूछिए। और इंस्टाग्राम में मैं आजकल कम ही जवाब दे रहा हूँ, तो आप लोग कमेंट में ही लिखिए। इंस्टाग्राम में लोग अच्छे अच्छे <laughs> गालियाँ देते हैं आजकल, तो इसलिए मैंने छोड़ ही दिया है, सही बता रहा हूँ, क्योंकि वहाँ में कोई फ़ायदा है नहीं मेरा, ना कि एंगेज होने से वहाँ पे टाइम का बर्बादी ही लगता है मुझे। तो इसलिए आप लोग कमेंट में ही लिखिए, जितना हो सके आप लोगों के साथ एंगेज रहूँगा, कोशिश करूँगा वीक में एक बार लाइव आऊँ, है ना, और डिस्कस करूँ। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आप लोगों में से किसी ने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो कर लीजिए, थोड़ा सा मोटिवेशन बढ़ता है काउंट देख के, बाकी कोई दूसरा कारण है नहीं। आज के लिए बस इतना ही। आप लोग अपना बहुत अच्छा ख्याल रखिए। Thank you very much.